Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, इंडिफरेंस कर्व में अभी तक आपने इंडिफरेंस कर्व का जो है डेफिनेशन, मीनिंग समझा। इंडिफरेंस कर्व में इंडिफरेंस कर्व की प्रॉपर्टी, बजट लाइन और consumer equilibrium with the help of indifference curve, ये चीज अभी तक आपने पढ़ा। लेकिन जो आप आज की क्लास में पढ़ने जा रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। इस क्वेश्चन को मैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, क्योंकि आगे चल करके एग्जाम टाइम में जब मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट आपको दूंगा तो उसमें से ये एक क्वेश्चन शुमार होगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब मान के चलिए इसमें से एक सवाल आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, गारंटेड है। ठीक है, लिख के दे रहा हूं, इसमें से पेपर में क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। क्वेश्चन क्या है? Draw the indifference curve when, कुछ सिचुएशन है यहां पर आपको इंडिफरेंस कर्व को ड्रॉ करना पड़ेगा। जैसे कि अगर two goods are perfect substitutes, तो इसमें इंडिफरेंस कर्व किस तरीके से बनेगा। या फिर आपसे आ, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपको यहां पर इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करें when two goods are complements, one goods are gives zero utility, one of the goods is absolute necessities, X is the vegetable and Y is the meat and the consumer is strict vegetarian. तो यहां पर बच्चे कुछ आपको सिचुएशन है, पांच सिचुएशन, हर सिचुएशन में आपको इंडिफरेंस कर्व को ड्रॉ करना है कि वो किस तरीके से बनेगा। जनरली इंडिफरेंस कर्व के बारे में, उसके ड्रॉ करने के बारे में आपने समझा है कि वो कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन होता है, क्योंकि एक गुड्स को गेन करता है तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें दूसरे गुड्स को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, जिससे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहे। लेकिन दूसरी तरफ यह भी ध्यान रखना है हमें कि जितना हमने गेन करा है सेम अमाउंट हमें सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, तभी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल अनचेंज रहेगा, सेटिस्फेक्शन लेवल में कोई चेंजेस नहीं होंगे या सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा। तो हमें दोनों बातों पर ध्यान रखना है कि अगर हम एक गेन कर रहे हैं दूसरा सेक्रीफाइस करना है, लेकिन एक गेन और सिर्फ सेक्रीफाइस से ही बात नहीं बनेगी, हमें इस बात के ऊपर भी फोकस करना है कि जितना हमने गेन किया उतना ही हमने सेक्रीफाइस करना है। तो यहां पर हमने आपको जब हमने पहले इंट्रोडक्शन हमने पढ़ा तो आपने देखा था कि एक एप्पल हमने गेन करा तो उसके बदले में हमने फाइव बनाना सेक्रीफाइस करा था। अब आप सवाल उठा था कि भैया एक एप्पल के बदले फाइव बनाना क्यों सेक्रीफाइस कर रहे हो, क्योंकि एक एप्पल और एक बनाना को कंपेयर करोगे तो एप्पल से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा था, तो जितना आएगा उतना सेक्रीफाइस करने के लिए मुझे ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस करना पड़ा। नेक्स्ट टाइम अगर आप देखोगे तो सेम एप्पल के लिए फिर मैंने फोर बनाना सेक्रीफाइस किया था। वहां पे क्यों मैंने फोर बनाना सेक्रीफाइस किया था? क्योंकि because of law of diminishing marginal utility, जैसे ही मैं किसी कमोडिटी कंजम्पशन कंटिन्यूसली करता हूं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो क्या होगा, वो डिमिनिशिंग होता है। तो अब मेरे पास में सेकंड एप्पल पहले जितना आपको सेटिस्फाइड नहीं करेगा, इसलिए आप पहले जितना अमाउंट सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, पहले से कम करेंगे, तो आपने फोर बनाना सेक्रीफाइस करा। नेक्स्ट तीन एप्पल पे फिर आपने थ्री बनाना सेक्रीफाइस करा, क्योंकि डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी एप्लीकेबल होता है। ये बात हमने पढ़ा, वहां पे हमने समझा कि पहले पांच बनाना सेक्रीफाइस करा, फिर हमने चार करा, फिर तीन करा, फिर दो करा, फिर एक करा। जो हमारा सेक्रीफाइसिंग रेट है, इसको मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, एमआरएस कहते हैं, वो एक डिमिनिशिंग नेचर का था। सीमांत प्रतिस्थापन की दर इसको हिंदी में कहते हैं, त्याग की दर को। ये क्या था? ये एक घटता हुआ था, डिमिनिशिंग नेचर का था। इसकी वजह से इंडिफरेंस कर्व जो जनरली जो इंडिफरेंस कर्व बनता है वो कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन बनता है। इस बात पर डिटेल में चर्चा हम पिछले क्लासेस में कर चुके हैं, लेकिन आज मैं कॉन्वेक्स कर्व की बात नहीं कर रहा हूं। आज अलग-अलग सिचुएशन में इंडिफरेंस कर्व जो है किस तरीके से बनेगा, बात इसकी करते हैं। तो पहला क्या है, आ, पहला आपसे कहता है कि, आ, two goods are perfect substitute. अब आप two goods are perfect substitute की अगर बात मैं कर रहा हूं तो जैसे परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स होता क्या है, पहले आप ये समझ लीजिएगा। तो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स में मान लीजिए मैं यहां पर दो गुड्स ले रहा हूं। एक तो होता है सब्स्टिट्यूट। सब्स्टिट्यूट का तो मतलब बच्चे ये हो गया कि, आ, जैसे मान लीजिए कि आप टी के कंज्यूमर हैं, आप टी कंज्यूम करते हैं, लेकिन आपको कहीं पर टी नहीं मिला, बट आपने अपना काम चलाने के लिए कॉफी कंज्यूम कर लिया। तो मैं मानता हूं कि आपने सब्स्टिट्यूट कर लिया, आपका काम हो गया, लेकिन कॉफी एग्जैक्टली सेम आपको यूटिलिटी नहीं देगी जितने की आपको टी से मिलती थी। कुछ डिफरेंसेस तो आ जाते हैं ना, बट काम तो हो रहा है, तो सब्स्टिट्यूट गुड्स है ये। मान लीजिए आप बॉल पेन के स्टूडेंट्स हैं, पेन नहीं था, बॉल पेन किसी से लिया तो जेल पेन, जेल पेन से लिखने लग गए। हाँ, आपका काम हो गया, सब्स्टिट्यूट गुड्स है, लेकिन सेम बिल्कुल आपको फीलिंग आपको वो, वो तो नहीं आ रही ना लिखने में, सेम यूटिलिटी तो आपको नहीं मिल रहा है ना, तो ये भी आपका सब्स्टिट्यूट है। लेकिन परफेक्ट सब्स्टिट्यूट क्या होता है, जहां आपका काम भी हो जाता है और बिना आपने किसी भी सेटिस्फेक्शन लेवल को आपको कोई सेक्रीफाइस नहीं करना पड़ता है। जैसे बिस्लरी की पानी की बोतल ली आपने, उस पर नहीं थे, आपने किलने की ले ली, तो यहां पर आपको कोई डिफरेंसेस नजर नहीं आएगा। तो इस तरह की कमोडिटी को हम क्या बोलते हैं, हम इस तरह की कमोडिटी को बोलते हैं परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स। एक होता है सब्स्टिट्यूट, चाय की जगह कॉफी, बट मुझे अपने सेटिस्फेक्शन लेवल में, अपने यूटिलिटी में कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। बट किलने की पानी के बॉटल की जगह पे अगर मैं बिस्लरी के ले लूंगा तो यहां पर मुझे अपने सेटिस्फेक्शन लेवल में कुछ भी सेक्रीफाइस करना नहीं पड़ेगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो यहां पर आप देखें, two goods are perfect substitute, तो ये दो गुड्स आपके पास में क्या है, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स हैं। तो यहां पर एक मैंने एग्जांपल ले रखा है किनले और एक बिस्लरी। तो एग्जांपल से समझते हैं कि, कि क्या है। एग्जांपल से मैं सब चीजें आपको क्लियर करूंगा। मान लो कि परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स की बात कर रहा हूं, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स।
Perfect substitute goods. मैं दो एग्जांपल ले लेता हूं। मान लो एक मेरे पास में किनले पानी की बोतल है और एक मेरे पास में बिस्लरी की पानी की बोतल है, ठीक है। और इसको मैं नाम दे देता हूं एक को, ये मेरे पास में एक्स कमोडिटी है और एक मेरे पास में वाई कमोडिटी है। ये परफेक्ट सब्स्टिट्यूट कमोडिटी है, क्लियर है। अब यहां पर मैं मान लेता हूं मेरे पास में कॉम्बिनेशन है। अब कॉम्बिनेशन की मैं बात करता हूं तो यहां पर कॉम्बिनेशन मेरे पास में ए बी सी, कुछ पहले ए कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं कि मेरे पास में मान लीजिए एक किनले की पानी की बोतल है, दस बिसलेरी की बोतल है, तो मुझे एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। कॉम्बिनेशन बी में अगर मैं एक किनले की बोतल और ले लूं पानी की, तो बिसलेरी को अगर मैं बात करता हूं यहां पर, तो बिसलेरी मेरे पास में मैं यहां पर सेक्रीफाइस एक ही करूंगा। क्यों? क्योंकि भैया किनले और बिसलेरी में कुछ भी फर्क नहीं है। जितना एक किनले में मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल गेन करूंगा उतना ही मैं एक बिसलेरी में लूज कर दूंगा। दोनों डिफरेंट नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट सब्स्टिट्यूट है। तो इसलिए यहां पर वो बनाना और वो मैं वो आपका एप्पल दो डिफरेंट चीजें थी, यहां पर दोनों परफेक्ट सब्स्टिट्यूट है। तो एक के लिए ज्यादा क्यों, अगर आपसे बोला जाए कि भैया आप एक पानी की बोतल दे रहे हैं, बदले में आप पांच पानी की बोतल दे दो ये वाली, क्यों देंगे आप? कोई फर्क तो इससे नहीं पड़ेगा ना। तो यहां पर आप देखेंगे कॉम्बिनेशन सी की बात करूं तो तीन, तो एक ही सेक्रीफाइस करूंगा। डी की एक गेन करा तो एक ही सेक्रीफाइस करूंगा। क्लियर है, बात समझ रहे हैं आप? तो यहां पर मैं एक ही सेक्रीफाइस करूंगा। इस बात को आप समझ पाए? क्योंकि मेरे पास में क्या है, दोनों बिल्कुल क्लोज सब्स्टिट्यूट है। तो यहां पर जो मेरा एमआरएस है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है, एक को पाने के लिए एक, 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 या फिर आप दो दो भी सेक्रीफाइस अगर आप करना चाह रहे हैं तो हर बार दो ही सेक्रीफाइस करेंगे। बात समझ रहे हैं, क्लियर है? तो यहां पर आप देखेंगे कि आपका जो एमआरएस है वो क्या है, कांस्टेंट है। आपका क्या है, एमआरएस कांस्टेंट है। अगर आप दो दो भी सेक्रीफाइस करें तो चलिए वो भी आप कर सकते हैं। आपके पास में दस है ना, तो दो कर देंगे तो आपके पास में क्या हो गया आठ, दो हो गया तो क्या हो गया आपके पास में छह, दो करेंगे तो आपके पास में क्या हो जाएगा चार। हर बार एक किनले की बोतल के लिए दो बिसलेरी सेक्रीफाइस कर रहे हो, नेक्स्ट टाइम सेम किनले की बोतल के लिए आप दो बिसलेरी सेक्रीफाइस करोगे, क्योंकि किनले की पानी की बोतल बिसलेरी की पानी की बोतल में कोई भी डिफरेंसेस नहीं है, दोनों क्लोज सब्स्टिट्यूट है, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट है। तो इसलिए यहां पर आप एमआरएस की बात कर रहा हूं तो एक को पाने के लिए दो सेक्रीफाइस करा, पहले में तो आप कुछ कह नहीं सकते, बट नेक्स्ट में एक के लिए दो, फिर एक के लिए दो, फिर एक के लिए दो। तो ये आपका जो है ना एमआरएस क्या है, कांस्टेंट है। इस सिचुएशन में आपका एमआरएस क्या है, यहां पर मैं एक कमेंट लिख सकता हूं एमआरएस के बारे में कि ये आपका क्या है, कांस्टेंट है।
क्लियर है? अब आपका एमआरएस यहाँ पर कांस्टेंट है, तो देखते हैं डायग्राम कैसा बनेगा। इसका जो डायग्राम बच्चे बनाएंगे आप, ये ओरिजिन है, ये एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, गुड्स, एक्स किलने की पानी की बोतल और गुड्स वाई ले लीजिए, यहाँ पर वाई गुड्स है, और आपके पास में मार्क कर देते हैं इसको, एक दो एक दो तीन चार। क्लियर है जी, बात समझे? अब यहां पर हम दूसरी बात करते हैं, दो चार छः आठ दस। अब अगर आप यहां देखते हैं तो सबसे पहले आपके पास में एक पे कितना है, दस है, दिस वन। उसके बाद दो पे कितना है आपका, आठ है, तीन पे छः है, चार पे चार है, कुछ इस तरीके का है। तो आप एक चीज को, लाइनों को जरा आप कनेक्ट करेंगे, चार पे चार, इन लाइनों को अगर आप कनेक्ट करते हैं एक बार, ये लाइन जो आप अगर आप कनेक्ट कर देते हैं तो ये आपका बन क्या रहा है, ये लाइन अगर आप देखें तो ये आपका जो इंडिफरेंस कर्व है एक स्ट्रेट लाइन बना। क्यों एक स्ट्रेट लाइन बना, उसके पीछे भी कारण मैं आपको समझा देता हूं। क्योंकि बच्चे आपने ये था पहले आपका, थोड़ा सा ये सही प्रॉपर नहीं गया, ये आपका एक पे दस ये था। नेक्स्ट टाइम आपने एक गेन करा, सेक्रीफाइस आपका दो हुआ। नेक्स्ट टाइम आपने एक गेन करा, सेक्रीफाइस आपका दो ही हुआ। तो ये सेम रेट से सेक्रीफाइस कर रहा है ना, कांस्टेंट रेट से सेक्रीफाइस कर रहा है ना, फिर से एक के लिए उतना सेक्रीफाइस करा। तो हर बार आपका एक स्ट्रेट लाइन में क्या होता है कि सेम रेट से चेंज आता है। स्ट्रेट लाइन में क्या होता है बच्चे, आप ऑब्जर्व करेंगे कि आपका जो चेंज है वो किस रेट से आएगा, वो सेम रेट से, सेम रेट से चेंज आ रहा है। तो because of कांस्टेंट एमआरएस आपका यहाँ पर एक इंडिफरेंस कर्व क्या होगा, स्ट्रेट लाइन। तो कई बार क्वेश्चन एग्जाम में ये नहीं बोल करके कि परफेक्ट सब्स्टिट्यूट केस में इंडिफरेंस कर्व किस तरीके से बनता है, वहां तो आप ऐसे बना दोगे, एक स्ट्रेट लाइन बना देना इंडिफरेंस कर्व, ये आपका आईसी हो गया। पर सवाल ऐसे पूछ सकता है कि इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन किस सिचुएशन में होता है, तो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स के सिचुएशन में होता है, वहां जहां पर आपका एमआरएस कांस्टेंट हो उस सिचुएशन में स्ट्रेट लाइन बनता है। तो सवाल दो तरीके से हो सकता है, एक तो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट के केस में इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करो, एक इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन बना है उसने खुद ही बोल दिया ये किस सिचुएशन में बनेगा, उस सिचुएशन आपसे पूछ लिया, तो परफेक्ट सब्स्टिट्यूशन के केसेस में बनेगा जहां पर एमआरएस क्या है, कांस्टेंट है। ये बात आपको समझ में आई?